नमस्कार। यह जो मूर्ख <clears throat> जिस डाली पर बैठा है उसी डाली को काट रहा है। अब ये मॉडर्न मूर्ख का नाम है बीजेपी का dilipghosh. इसके दिमाग में गोबर है या कीचड़ है या भूसा है, समझ में नहीं आता। इन्होंने खुद चुनाव के वक्त एक हथियार दुश्मन को दे दिया और ममता जी ने कहा धन्यवाद मोदी जी, ऐसे ऐसे बेवकूफ़ों को बीजेपी में रखिए तभी हमारा कुछ होगा। तो ये दिखाएंगे यह महामूर्ख क्या कहता है। और इससे भी इंटरेस्टिंग बात है कि इसका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन और भी इंटरेस्टिंग है। बहुत से होते हैं ना पप्पू होते हैं, उनका आईक्यू का लेवल ऐसे ही होता है, लेकिन इसका जो पढ़ाई लिखाई है बड़ा इंटरेस्टिंग है। हर आदमी के पास सर्टिफिकेट होता है पढ़ाई का, क्लास टेन पास कीजिए, इंटरमीडिएट कीजिए, ग्रेजुएशन कीजिए। इसके पास सर्टिफिकेट नहीं, एफिडेविट होता है, वो भी दिखाएंगे ऑथेंटिक प्रूफ के साथ। तो पहले दिखाते हैं ये बेवकूफ क्या कहा, क्या कह सकता था, क्या चूक गया। मन राजनीति में सब मूर्ख भरे हैं, मूर्खों का टोली है। बंगाल का बीजेपी दुनिया भर के मूर्ख और बेवकूफों से भरे हैं। या सड़क छाप, ये तो हम पहले कहते थे ना, ये नीतीश कुमार जो सड़क छाप सेक्स ज्ञान देता था, उससे भी ये और एक कदम आगे। तो सुनिए यह बेवकूफ की भाषा, सड़क छाप भाषा, ये सड़क छाप जो पढ़ाई लिखाई नहीं करते, जो गली में गाली देते हैं, उनकी भाषा।
বাংলা নিজের ভাইপোকে চায় বিহার ইউপি থেকে। দিদি গিয়ে গোয়াতে বলেন আমি গোয়ার মেয়ে, ত্রিপুরায় আমি আমি ত্রিপুরার মেয়ে, মানে বাপ তো ঠিক করুন, যাত্রার মেয়ে হওয়া ঠিক নয়।
तो इनका कहना है कि ममता दीदी क्या कहती हैं, कभी, अ, गोवा की बेटी हूँ, कभी, अ, असम की बेटी हूँ, कभी त्रिपुरा की बेटी हूँ। ये कहते हैं अपना बाप ठीक करो, यानी एक बाप का होना चाहिए। तो यह गलतियां की लिटरली, हालांकि यह सड़क छाप भाषा है, यह सड़क छाप, अ, ये क्या कहते हैं लोफर का भाषा है, वो तो अलग चीज है, लेकिन इनका गलती कहाँ है। बांग्ला इनका मदर टंग है, इनकी मातृभाषा है। तो बांग्ला हिंदी दोनों में अ, जब आप कहते हैं कि हम बंगाल की बेटी हैं या <clears throat> हम त्रिपुरा की बेटी हैं, वह आपका माँ होता है, बाप नहीं होता है। भारत की बेटी है, भारत आपका क्या है, माँ है। अगर कहते हैं त्रिपुरा की बेटी है, त्रिपुरा उसका माँ है, जमीन हमेशा माँ होता है। यह बांग्ला मदर टंग है, यह भी नहीं जानते।
दूसरी गलती यह है कि बाप जो है बंगाली में और बहुत से लैंग्वेज में ये गाली होता है। कोई पिता को बाप नहीं कहता। बाप क्या कहते हैं? कोई पैसा नहीं दिया, अरे तेरे बाप का माल है क्या? यह गाली होता है। यह कोई इज्जतदार आदमी पिता को बाप नहीं कहता। बंगाली में या तो पिता कहते हैं या बाबा कहते हैं। तो ये बाप वर्ड ही एक गाली है, एक सड़क छाप भाषा है। लेकिन सबसे यह मूर्ख जो किया, इतना बड़ा मुद्दा इसने हथियार ही इस्तेमाल नहीं करना चाहता, यह हथियार को ममता दीदी को दे दिया। माने चुनावी मौसम है और यह सबसे बड़ा हथियार खुद तो गुड़गोबर कर दिया और हथियार किसके हाथ में दे दिया? दुश्मन के हाथ में। क्योंकि यही चीज जब अगर अगर ममता हमने सुना नहीं कहा क्या कहा था, अगर ममता दीदी कहती हैं कि हम गोवा की बेटी हैं, त्रिपुरा की बेटी हैं, तो इनको यह कहना चाहिए था कि हम मानते हैं, हम मानते हैं दीदी आप सचमुच गोवा की बेटी हैं, आप त्रिपुरा की बेटी हैं, आप असम की बेटी हैं, आप पूरे भारत की बेटी हैं, हम तो मानते हैं। लेकिन आप जब मोदी जी या अमित शाह जी बंगाल में आते हैं तो आप उन्हें आउटसाइडर कहते हैं। क्यों कहते हैं? वह भी बंगाल के बेटे हैं, वह भी कलकत्ता का बेटा है, आप उन्हें आउटसाइडर क्यों कहती हैं? हम तो मानते हैं आप पूरे भारत की बेटी हैं, लेकिन आप आउटसाइडर क्यों कहते हैं? इतना बड़ा मुद्दा इसने एक बेवकूफ ने अब उल्टा ये बैकफुट पर है, टीएमसी और टीएमसी हमलावर है, बीजेपी बैकफुट पर है। यही होता है ये बेवकूफों का। इनका आईक्यू जीरो है, इनका कुछ हो नहीं सकता। नीतीश कुमार आईक्यू क्या करेंगे भाई? सत्येंद्र जैन क्या करेंगे? राहुल गांधी कुछ कर सकते हैं? इनका आईक्यू का लेवल ऐसे ही होगा, कुछ कर नहीं सकते। लेकिन गलती इसकी नहीं है, यह भी दिखाएंगे, गलती इसकी नहीं है। लेकिन इंटरेस्टिंग चीज है ये पढ़ाई का, इनका अर्ली लाइफ, ये विकिपीडिया है, मेरा नहीं है, विकिपीडिया है। तो राइट साइड में मैंने दो चीज, एक उनके चित्र के ऊपर और चित्र के नीचे किया है। कहते हैं he claims to have pursued diploma in engineering. Claim करता है, सर्टिफिकेट नहीं है। वह दावा करता है कि मैंने इंजीनियरिंग डिप्लोमा किया है और पॉलिटेक्निक डिग्री है, यह कहता है एफिडेविट में, यानी इसका एफिडेविट होता है, इसका सर्टिफिकेट नहीं है। भाई पढ़ाई करते हैं तो सर्टिफिकेट मिलता है ना। जब इंजीनियरिंग कोर्स करते हैं, डिप्लोमा करो, कुछ भी करो, क्लास टेन पास करो, सर्टिफिकेट तो मिलता है। इनके पास सर्टिफिकेट नहीं है, एफिडेविट है। यानी अब जब मंत्री बनेंगे, अगर मंत्री बन गए गलती से, तो वो कहेंगे मैं एजुकेटेड हूं एक एफिडेविट पर, और एफिडेविट पर अंगूठा छाप होगा।
लेकिन उससे भी बड़ी बात है, चित्र के नीचे जो पॉलिटेक्निक इंस्टीट्यूट के बारे में कह रहे हैं, वह इंस्टीट्यूट कह रहा है कि हमारे कॉलेज से इसने डिप्लोमा पास नहीं किया। यह तो कह रहे हैं मैंने पास किया, लेकिन कॉलेज खुद कह रहा है नहीं नहीं ये मेरे कॉलेज से पास नहीं किया। कॉलेज कह रहा है मेरे कॉलेज से पास नहीं किया, और ये एफिडेविट, इनके पास सर्टिफिकेट नहीं है, एफिडेविट में कहते हैं मैंने पास किया। आप एफिडेविट सच है या कॉलेज का रिकॉर्ड सच है? तो दो ही चीज हो सकता है, या तो ये फेल किया होगा तो वही बता देते मैंने फेल किया है, और नहीं तो ये जब कॉलेज के पास से जा रहे थे, भारी बारिश हो रहा था, ये बारिश के लिए कॉलेज में पाँच मिनट रुके हुए थे, इतना ही कॉलेज से संपर्क है। या मैं लिखना पढ़ना जानता हूँ, या एफिडेविट देगा तो अंगूठा छाप देगा, ये ऐसे भाई जो है वही बताओ ना। क्लास टेन पास है तो उतना ही बताओ, क्लास ट्वेल्व है तो उतना ही बताओ। नहीं, ये जरूरत क्या है कि दावा करते हैं एफिडेविट के ऊपर और कॉलेज कहता है नहीं नहीं ये मेरे कॉलेज से पास नहीं किया है। गजब के आदमी होते हैं ये। लेकिन गलती इसकी नहीं है, इनका जो पढ़ाई का और इनका जो आईक्यू जीरो बटा सन्नाटा है, वही राहुल गांधी, <clears throat> वही सत्येंद्र जैन, वही मनीष सिसोदिया, वही संजय राउत उखाड़ दिया एडिटर, ये सबका आईक्यू तृणमूल में है, एक भतीजा है, सबका आईक्यू लेवल जीरो बटा सन्नाटा, ये उसी ग्रुप में आते हैं। इनका इस जन्म में कुछ होने वाला नहीं है, इस जन्म में इसका कुछ नहीं हो सकता है, इसका आईक्यू आप बढ़ा नहीं सकते, यह गोबर और कीचड़ और भूसा से भरा रहेगा, इसका कुछ बुद्धि का विकास नहीं होगा। <clears throat> लेकिन <clears throat> ये जो हथियार सौंप दिया, गलती इसकी नहीं है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन छोड़िए, मैं वह जानता है नहीं जानता, अनपढ़ है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। जब पॉलिटिक्स में आते हैं, बहुत से पॉलिटिशियन उनका ऑनररी डिग्री होता है, उनका एक्चुअल डिग्री नहीं है, वह पढ़ाई किया ही नहीं, उनका माने मुख्यमंत्री या बनने के बाद या मंत्री बनने के बाद ऑनररी डिग्री ले लेते हैं। इस ऐसे कोई डिग्री होता नहीं है। बहुत से ऐसे सड़क छाप हमारे मंत्री रहते हैं और हम बेवकूफ़ उनको वोट भी देते हैं, लेकिन यह उसकी गलती नहीं है, यह मोदी जी और अमित शाह जी और जेपी नड्डा की गलती है कि ऐसे मूर्खों को नेता बनाते हैं। आप इस तरह के बेवकूफ़ों को अपने पार्टी का नेता बनाते हैं। भाई परिवार तो है नहीं, आपका परिवार का है, परिवारवाद होता तो ठीक है भाई अपने को ही बनाना है, ये परिवार के तो नहीं है, आपका परिवारवाद तो है नहीं। तो आप जरा देखिए भाई किसको बनाते हैं, जिसको प्रेसिडेंट, किसको वाइस प्रेसिडेंट, किसको सेक्रेटरी, किसको क्या बनाते हैं, थोड़ा सा तो देखना चाहिए। ये सो रहे हैं, मोदी जी अलग सो रहे हैं, अमित शाह जी अलग सो रहे हैं, जेपी नड्डा अलग सो रहा है, सब सो रहे हैं और सबको बंगाल में जीतना है। तो ऐसे सड़क छाप मूर्खों से आप बंगाल जीतेंगे?
हाँ, ऐसे मूर्खों से बंगाल जीतेंगे? अरे भाई थोड़ा सा मोदी जी 18 घंटे काम करते हैं, भाई एक घंटा ये भी कीजिए, एक घंटा इतना कीजिए कि किस राज्य में आपका कैसा कैसा आदमी है थोड़ा देख लीजिएगा। वर्कर के रूप में ठीक है, कोई बात नहीं। ये <clears throat> जानते हैं वो वर्कर, देखा आप एक पुलिसमैन पगड़ी पहना है, वो कह दिया खालिस्तानी, वो वर्कर के रूप में ठीक है। लेकिन आप जब एक जिम्मेदार पोस्ट देते हैं तो आपको देखना चाहिए भाई इनका कोई दिमाग फिमाग है या भूसा भरा हुआ है या गोबर भरा हुआ है। या तृणमूल पर कीचड़ उछालना चाहते थे और खुद पूरे गला तक कीचड़ में दब गए। तो यह तो मोदी जी अमित शाह को देखना चाहिए, जेपी नड्डा को देखना चाहिए कि आप किसको भाजपा का आ, कुछ प्रभारी बनाते हैं, कुछ इंचार्ज बनाते हैं, क्या पोस्ट देते हैं, ये थोड़ा देखना चाहिए। हाँ, जिस जिसको जो बेवकूफ आता है उसको बना देते हैं और फिर कहते हैं भाजपा जीतेंगे। इस तरह का आदमी रहा तो बीजेपी कभी बंगाल में जीत नहीं सकती और जीतना भी नहीं चाहिए, वरना ऐसे ही लोग मंत्री बनेंगे, यही लोग मंत्री बनेंगे। बीजेपी को बंगाल में जीतना भी नहीं चाहिए अगर आपका नेता इस तरह का हो। आपका बंगाल का इकाई का यूनिट अगर इस तरह के नेता से भरा है तो मुझे लगता नहीं है कि बंगाल में बीजेपी को जीतना नहीं चाहिए। चाहे एक संदेश खाली हो या हजार संदेश खाली हो, इन जैसे मूर्ख को और मंत्री बनाना है तो बीजेपी का नहीं जीतना मंगलमय है। तो यही बेवकूफी है, ऐसे ही बेवकूफ आएंगे। तो इसीलिए कहा था पप्पू हर जगह होते हैं, लेकिन सुपर डुपर पप्पू कुछ लोगों के किस्मत में होता है। तो मोदी जी आपका बहुत बहुत माने आभार कि आप ममता दीदी कह रही है, मैं नहीं कह रहा, ममता दीदी आपको धन्यवाद दे रही है कि आप इसी तरह मूर्खों को बंगाल में रखिए ताकि आप कभी जीत नहीं सके, और आप जीत सकेंगे भी नहीं जब तक थोड़ा आप ठीक से सिलेक्शन करेंगे, ठीक से चयन करेंगे। अभी तो आपके पास और एक बहुत इंटेलिजेंट आदमी है, बहुत ही अच्छा आदमी है, जस्टिस गांगुली हैं, उनको कहिए कि कोई भी स्टेटमेंट देने से पहले उनके अनुमति से देगा। अगर इतना नहीं कर सकते तो बंगाल को भूल जाइए। हम फिर मिलेंगे ऐसा और वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।